नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर शिखा पवार, सर्वोत्य हास्पिरल फरिदरवाद की आईस्यू की डिरेक्टर आपसे इस करोना वाइरस के बारे में कुछ चंद बातें और शेयर करना चाहती हूँ पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि हमें करोना वाइरस को स्टेज 2 में ही रोग लेना है, हम नहीं चाहते करोना वाइरस स्टेज 3 में किसी भी प्रकाल जाए, तो मैं आपको कुछ चंद बातें बताती हूँ आज फोमाइट्स के बारे में, अब हम घर में ने लीजे निउजपेपर, हमारे घर में रोगस्बा जबाइन आता है ईह नुच प्रप्र कड़ते हैं गट ये भायसटो सकते हैं ये फोमाइट्स के लाववा दूसरेचीजरी क्या हयं, जैसे मिल्क पैकेट नहीं पैकेट ले रहे हैं तो मिल्क पैकेट में भी एक फॉमाइट की तना एक्ट कर सकता है. So now the problem is हमें फॉमाइट से दूर रहना है. हमें अपने घर में फॉमाइट की एंट्री नहीं करनी है. So ये तो है problem पर इस problem को कुछ solution है? Yes, जैसे में पैकेट्स हैं तो आप उनको running water में detergent के साथ wash कर सकते हैं. उसके बाद आप उन्हें इस्तिमाल कर सकते हैं. आप बाहर से कुछ और समान आपने मंगाया है. तो अगर वो समान खराब होने वाला नहीं है तो उसको carton को वही छोड़ दीजे. So at least ऐसा करने से 12 से 14 घंटे बाद virus खुद ही उसमें मर जाएगा. फिर आप उसको इसको इस्तिमाल कर सकते हैं. कुछ दो और बाते हैं. मैं अभी भी देख रही हूं लोग बाहर घूम रहे हैं. ग्रोसरी की शॉपिंग कर रहे हैं. तो यह सब चीजें हम 15 दिन के लिए रोक सकते हैं. हमें यह सब चीजें रोकनी होगी. अगर हम यह नहीं रोकेंगे तो हम at risk हैं. और अगर आप बाहर जा ही रहे हैं आपको लग रहा है कि यह essential काम है इसके बिना आपका काम नहीं होगा और आपको जाना ही है तो situation में आप क्या करेंगे? तो घर आईए, सबसे पहले आप किसी भी door knob किसी भी handle को मत चुए घर आके सबसे पहले आप अपने कपड़े चेंज करिए कपड़ों को wash करिए नहाईए, आप देख रहे हैं मैंने सर पर cap भी डालिये विकास मैं अपने head को protect कर रही हूं कि मैंने चालती कि मेरा head पर जो मेरा hair है वो एक fomite के जैसे act करें तो अगर आप बाहर गए हैं तो आपको complete पूरा नहाना पड़ेगा अपार्ट फ्रॉन दाट आपने जो लड़के बाहर जा रहे है या आपके सर्वर्ण झालत्रक्रक्ट झालत्रक्ट झालत्रक्ररन